Hello students, welcome to this channel. आज की इस वीडियो में हम class6,7,8 के लिए जो Green Olympiad हुआ था उसका सॉल्यूशन देखेंगे। सेकेंड नवंबर को हुआ था ये एग्ज़ाम, तो इसमें 50 क्वेश्चन था, class6,7,8 तीनों के लिए सेम ही क्वेश्चन था। तो फर्स्ट क्वेश्चन था ये कंजर्वेशन से रिलेटेड, इसको हैबिटेट को, अ, हम क्या नाम से और जानते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर आएगा in situ. Option D is correct answer. उसके बाद question number 52, which of the following birds is considered as a vital cleanser of environment in India. तो ये पहले जो वल्चर होते थे इनको वाइटल क्लींजर ऑफ एनवायरनमेंट बोला जाता था, क्योंकि कुछ भी जो एनिमल्स हैं बाहर खुले में मर जाते थे तो उनको ये जल्दी से साफ करने का काम करते थे बदबू आने से पहले ही। जो ईगल हो गए, वल्चर हो गए, काइट्स, ये सब इनका रोल पे करते थे। मगर आज के दिन ये एक्सटिंक्शन पूरा हो चुके हैं, तो इसलिए कोई भी जानवर है बाहर खुले में पड़ा रहता है तो वो बदबू आना शुरू कर देता है। क्वेश्चन नंबर 53, करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा 17 सितंबर 2022 को ये चीते लाए गए थे कुनो नेशनल पार्क। बहुत सारे इनमें से मर चुके हैं क्योंकि इंडिया का जो क्लाइमेट है वो इन चीतों के लिए सूटेबल नहीं है। क्वेश्चन नंबर 54, फंगी में इनमें से कौन सा एग्जाम्पल फंगी का, तो ये मशरूम है। क्वेश्चन नंबर 55, आज तक कितना वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं हमारे देश में? 567। क्वेश्चन नंबर 56, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा industrial waste. These are industrial waste, waste, sodium copper lead. Question number 57, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D, all of the above. हालांकि जो पेपर का जो लेवल है वो बहुत हाई है, तो ये क्वेश्चन आपको एक बुकलेट भी कराया था मैंने प्रैक्टिस सेट, उसमें से भी बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिले हैं। Which of the following is an indoor plant that absorb harmful pollutant from the air. तो ये इसलिए घरों में तुलसी उगाई जाती थी पहले, ये एनवायरनमेंट को भी क्लीन करने का काम करती है, साथ में चाय का टेस्ट तो बढ़ाती है। Question number 59, India produce 3.4 million ton of plastic. तो इसका करेक्ट आंसर मैं देखना भूल गया, मैं ऑप्शन में बताता हूँ इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 60, 60 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 61, 61 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, particulate matter is a type of pollutant found both indoor and outdoor which include pollen, dander and soot.
Question number 62, nitrous oxide जो एडोलेस है ये किससे मेनली एंटर करती है? फॉसिल फ्यूल्स के कंजप्शन से। क्वेश्चन नंबर 63, ग्रीन इकोनॉमी हम बहुत बार पढ़े थे उस प्रैक्टिस सेट में जो मैंने कराया था Green Olympiad का 6 7 8 क्लास के लिए। तो ग्रीन ओलम-, ग्रीन इकोनॉमी ही इसका main motive sustainable development goals का था, to make green economy. Question number 64, which of the following statement is true? तो ट्रू इसमें ऑप्शन सी ही है, कार्बन डाइऑक्साइड इज रिलीज्ड। यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड, अ, आना था, सी ओ टू ऑक्सीजन लिखा है इन्होंने, और यहाँ नाइट्रस ऑक्साइड होता है। Question number 65, which technique uses micro organism? तो ये हो जाएगा biomeditation, option B. Question number 66, तो सोलर सेल में सिलिकॉन लगा होता है, जितना भी ये बैटरीज हैं इन सब में सिलिकॉन आपको देखने को मिल जाएगा। एन एनर्जी स्टार जैसे रेटिंग होता है, एक स्टार किसी में जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं, तो 5 स्टार सबसे कम लाइट कंजप-, कंजप्शन करती है। तो स्टार वाला कब प्रोसेस शुरू हुआ था इंडिया में? 2006 में। 5 स्टार वाला जो भी डिवाइस होगा आपका, फ्रिज होगा, टीवी होगा, वो ज़्यादा एनर्जी कंजप्शन करेगा सिंगल स्टार वाला। 5 स्टार मतलब सबसे बेस्ट होता है, तो इसका रेट भी शायद थोड़ा ज़्यादा रहता है 5 स्टार आइटम का, क्योंकि वो लाइट को फिर कम यूज में लेते हैं। इलेक्ट्रिक मौका, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में कौन सी बैटरी लगी होती है? ये तो लिथियम आयन बैटरीज होती हैं। मोबाइल में भी यही होती है, लिथियम आयन की बैटरी, पहले भी यही लगती थी नोकिया वाले मोबाइल्स में। क्वेश्चन नंबर 69, इसका ये ट्रू हो जाएंगे दोनों। प्रमोट एनर्जी कंजर्वेशन, अगर हमें एनर्जी बचानी है तो हम ये, ये चीज़ें कर सकते हैं। कारपूलिंग क्या होता है? शेयरिंग करना। अगर मान लो दो लोग हैं, दोनों के पास गाड़ी है और एक सेम जगह जाते हैं, तो वो शेयर करके जा सकते हैं, एक दिन वो लेके जाए, एक दिन दूसरा, इसको बोलते हैं carpooling. Question number 70, large amount of solar energy are stored on space of earth. तो ओटेक का इसने फुल फॉर्म पूछा था, ocean thermal energy conversion. Question number 71, तो 71 में <coughs> लेस एमिशन का पूछा है, इलेक्ट-, कैसे हम ग्रीन रख सकते हैं एनवायरनमेंट को। तो इलेक्ट्रिक कार, ये इसका आजकल प्रचलन बहुत ज़्यादा हो रहा है। डीजल और पेट्रोल पर बिल्कुल दिल्ली गवर्नमेंट है, क्योंकि आजकल दिल्ली में जो एयर क्वालिटी है वो बहुत ही हाई जा चुका है, A Q I air quality index, तो वहाँ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स सभी अपनाने पर जोर दे रही है गवर्नमेंट। क्वेश्चन नंबर 72, सबसे मेन सोर्स क्या है? थर्मल एनर्जी है इंडिया में, सबसे ज़्यादा एनर्जी बनाई जाती है।
Question number 73, largest nuclear power plant Kudankulam, ये तमिलनाडु में है। क्वेश्चन नंबर 74, सबसे पहले जो प्लांट था फर्स्ट न्यूक्लियर, ये 1969 में शुरू हुआ था। एस्टेब्लिश का 57 भी है, 62 भी है, मगर ये काम करना 1969 में शुरू किया था। Nuclear father of Indian nuclear programme कौन था? होमी जहांगीर भाभा। इनके नाम से एटॉमिक रिसर्च सेंटर भी है मुंबई में। Question number 76, S D G sustainable development goals, तो इसका ये इकोनॉमिक, सॉरी इसका मैं आंसर देखना भूल गया, तो शायद पॉपुलेशन रहेगा इसका, पॉपुलेशन या फिर वो इसका सब मैं बताऊंगा बाद में, वो रहेगा, ये हो सकता है इसका। कमेंट में इसका आंसर मैं बताता हूँ। क्वेश्चन नंबर 77, अपसाइकल, ये हो जाएगा basic nature of former product. Question number 78, 3 chasing arrows, international recycling logo है ये, उसको आप, उसमें आपको इस तरह से 3 ये मिलेंगे, ऐसे ऐसे ऐसे। क्वेश्चन नंबर 79, तो all options are correct here, all the things are correct. Question number 80, which among the following world heritage sites in India is owned by two states? तो एक कालका शिमला रेलवे लाइन है। Question number 81, which global organisation announce the sustainable development goals? तो ये यूनाइटेड नेशंस आएगा इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद question number 82, in which year the term sustainable development was coined? 1987। Question number 83, which of the following is the health effect of excess fluoride in drinking water? ज़्यादा फ्लोराइड वाला पानी पियेंगे तो उससे दांत खराब होने का चांस रहता है, फ्लोरोसिस हो जाता है, दांतों का रोग। 84, मिशन लाइफ के अंदर, अंडर में क्या-क्या था? तो ये दोनों स्टेटमेंट इसमें करेक्ट थी। First proposed by Prime Minister and it is envisioned as an India-led global mass movement that will nudge individual and collective action to protect and preserve the environment. Both A and B are correct. Question number 85, 75 days में 75 इसमें चैलेंज एक्सेप्ट किए गए हैं, चांसेस 75 चांसेस मिले हैं। <coughs> ये जो मिशन लाइफ लॉन्च हुआ था ये 2022 में लास्ट ईयर ही लॉन्च हुआ था प्राइम मिनिस्टर द्वारा।
Question number 87, carbon dioxide is the primary green house gas emitted through human activities. तो अपना जो रेस्पिरेशन सिस्टम है इसमें हम रिलीज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 88, हर्पेटोलॉजी क्या होता है? Study of amphibian and reptiles, इनकी स्टडी को हर्पेटोलॉजी बोलते हैं। Question number 89, which year the Indian Wildlife Protection Act implemented? 1972, correct answer. Question number 90, Kuno national park बहुत सुना होगा आपने, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री अपने जितने भी चीते लाए थे वो कुनो नेशनल पार्क एमपी में सिचुएट कर दिया, क्योंकि वहाँ की क्लाइमेट नामीबिया जैसी लगी तो मगर ये ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर पाए। Question number 91, in 2022 which state in India has the highest record of forest fire incident? तो ये उड़ीसा इसका करेक्ट आंसर है, उड़ीसा में सबसे ज़्यादा हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 92, हर साल वाटर लेवल बढ़ रहा है सी लेवल का, तो सबसे पहले कौन सा शहर डूबेगा इसकी अभी कल्पना की गई है मैंगलुरु, अगर आगे ग्लोबल वार्मिंग ज़्यादा बढ़ा तो, वरना तो ऐसी कोई बात नहीं है इसमें। क्वेश्चन नंबर 93, जो भोपाल गैस ट्रेजेडी थी 1984 में हुआ था ये, भोपाल एमपी का कैपिटल में, तो मिथाइल आइसोसाइनेट गैस लीक हुई थी पानी के साथ मिलकर, तो बहुत सारे लोग 4000 के पास लोग मर गए थे आधे घंटे के अंदर ही। मतलब गैस ऐसे स्प्रेड किया जहाँ जहाँ तक वो गई, लोगों ने उसको स्मेल किया और वो सीधा डेथ हो गई थी उनकी। क्वेश्चन नंबर 94, फ्रिक्शन, तो different layer of earth when collide earthquake happens, this is the cause of earthquake. Question number 95, तो रिएक्टर स्केल पर मापा जाता है आजकल, कल ही, कल भी और परसों 2-3 दिन पहले भी नेपाल में बहुत ज़्यादा भूकंप आया था और दिल्ली में भी कल परसों आया है नॉर्थ इंडिया में। तो रिएक्टर स्केल पर मापा जाता है, अगर 5 से ज़्यादा हो जाता है रिएक्टर स्केल पे, 5 से कम, तो उसको डेंजर, बहुत डेंजर माना जाता है। तो नेपाल में भी 5 के आसपास रिएक्टर स्केल पर मापा गया था उसको। और जो 7 के आसपास होते हैं नॉर्मल होते हैं, उनमें कुछ टूटने फूटने का खतरा नहीं होता। क्वेश्चन नंबर 96, water vapour, correct answer option C. Question number 97, तो अंडमान निकोबार आइलैंड में जो कोरल रीफ है ये सबसे बड़ी है। ये एक एनिमल होता, एक्वेटिक एनिमल है जिसके बार-बार वो डेड होते जाते हैं और चिपकते जाते हैं और फिर पत्थर जैसा बन जाता है, उसको बोलते हैं coral reef. Question number 98, which is not a possible adverse effect of global warming? तो an increase of UV radiation.
Question number 99, too many greenhouse gases in the atmosphere may block heat from escaping into space and trap too much heat next to the earth's surface, causing global warming. And last question of this Olympiad of four classes 6, 7, 8 is the solar energy that warms the earth includes visible lights, infrared and ultraviolet radiation coming from the sun. तो ओजोन लेयर का आपको पता ही होगा। तो स्टूडेंट्स, ये था class6,7,8 का Green Olympiad का solution. आई होप आपको इसमें कम से कम 30 प्लस मार्क्स मिले ही होंगे, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन उनमें से आए हैं जो मैंने solution कराया था। हालांकि पेपर का लेवल थोड़ा टफ था, 30 प्लस स्कोर बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, आपको शायद नेक्स्ट लेवल के लिए क्वालिफाई कर पाएँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, channel को subscribe करें, share करें। Thanks for watching this video.